नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं GraphicDesign कोर्स और GraphicDesign कोर्स में मैं आपको बता रहे थे Adobe Illustrator का 2021 का वर्जन। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा Direct Selection Tool और Group Selection Tool के बारे में। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों मैंने पीछे के वीडियो में आपको बताया था SelectionTool के बारे में और आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं डायरेक्ट सिलेक्शन। तो दोस्तों SelectionTool सिर्फ किसी भी एलिमेंट को मूव करने के लिए काम होता है, सिलेक्शन करने के लिए काम होता है, लेकिन जो Direct Selection Tool होता है इसकी मदद से आप किसी भी creative चीज़ को बना सकते हैं, किसी भी इमेज को मॉडिफाई कर सकते हैं या न्यू क्रिएट कर सकते हैं। यानी कि जो Direct Selection Tool है आप किसी भी तरीके का एलिमेंट को आप क्रिएट कर सकते हैं, चाहे वो कुछ भी हो, या लोगो हो या कोई कैरेक्टर हो या किसी भी तरीके का एलिमेंट आप बनाना चाहते हैं तो Direct Selection Tool की मदद से आप बना सकते हैं, उसमें एलिमेंट में मॉडिफाई कर सकते हैं। तो मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पे आपको दिखाता हूँ। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से मैं कोई भी एक एलिमेंट लेता हूँ। मान लीजिए मैंने यहाँ से बॉक्स ले लिया। बॉक्स लेने के बाद अभी क्या करते हैं, अगर आप SelectionTool से आप इसको सिर्फ सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से, लेकिन इसमें एक और इसमें आप SelectionTool से मॉडिफाई कर सकते हैं। तो क्या कर सकते हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं इस चारों कॉर्नर पे एक राउंड सा सर्कल बना हुआ है। चलिए मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करके दिखाता हूँ। तो इसको कैसे, इस जो पॉइंटर को अगर आपको बड़ा करना है तो कैसे बड़ा करते हैं, यहाँ से आप एडिट में जाइए और यहाँ से प्रेफरेंस में जाके जनरल पे क्लिक कर दीजिए, या इसका शॉर्टकट कमांड कंट्रोल के होता है। जब इस पे क्लिक करते हैं, यहाँ से जो सेकंड ऑप्शन है सिलेक्शन एंड एंकर डिस्प्ले, इस पे क्लिक करते हैं। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ, यहाँ से मैं यहाँ तक इसको जूम कर दिया और ओके प्रेस करते हैं। जो ही ओके प्रेस करते हैं आप देख सकते हैं इसका जो पॉइंटर है कुछ बड़ा हो गया। मैं इसको थोड़ा सा और बड़ा कर देता हूँ, कंट्रोल के प्रेस करते हैं और इसको मैं बिल्कुल मैक्सिमम कर देता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसका जो पॉइंटर होता है वो बड़ा हो गया। तो बड़ा होने के बाद क्या हुआ कि अब आप देख सकते हैं ये पॉइंटर यहाँ बीच में सर्कल आ रहा है, यहाँ भी कॉर्नर पे सर्कल आ रहा है, यहाँ भी, तो चारों कॉर्नर पे ये सर्कल आ रहा है। इसमें एक और तरीके का आप मॉडिफाई कर सकते हैं। कंट्रोल के प्रेस करते हैं। कंट्रोल के प्रेस करने से मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे देखिए फील नहीं आ रहा है। ये कॉर्नर पे जो पॉइंटर बना हुआ है या यहाँ पे जो पॉइंटर बना हुआ है, ये अगर फिल करना, यहाँ पे अभी ब्लैंक आ रहा है, अगर फिल करना चाहते हैं तो कंट्रोल के प्रेस करते हैं और यहाँ से देखिए इस पर क्लिक करते हैं। यहाँ पे देखिए एक फिल और अनफिल, ऐसे अभी अनफिल का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से फिल अनफिल, इस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कौन सा आपको बेहतर लगता है, उसके अकॉर्डिंग आप सेट कर सकते हैं। तो अभी मैं इसी पे क्लिक करता हूँ और इसको ओके प्रेस कर देता हूँ। तो क्या करते हैं, यहाँ पे अगर इसको आप अंदर की ओर मूव करते हैं, इस कॉर्नर को पकड़ के आप अंदर की ओर मूव करते हैं तो इसका जो कॉर्नर होता है देखिए कुछ इस टाइप से रेक्टेंगल जो है यहाँ पे कॉर्नर राउंड हो गया। आप इसकी मदद से, आप SelectionTool की मदद से आप इसको चारों कॉर्नर को वो एक साथ कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको सिर्फ एक ही कॉर्नर चाहिए तो SelectionTool से आप फिर नहीं कर पाएंगे। सिर्फ SelectionTool से एक बार में चारों कॉर्नर होता है। लेकिन अगर आप चाहते हैं वन बाय वन कॉर्नर को क्लिक करना, वन बाय वन कॉर्नर को राउंडेड बनाना, तो इसके लिए आपको Direct Selection Tool की मदद से आप कर सकते हैं। तो मैं आपको फिर से दिखाता हूँ। इसको मैं यहाँ से हटाता हूँ और एक रेक्टेंगल लेता हूँ। यहाँ पे Direct Selection Tool यहाँ पे दिया हुआ है। तो दोस्तों एक्चुअली क्या होता है कि यहाँ पे देखिए, मैं इसको थोड़ा सा बाहर निकाल लेता हूँ। हर टूल के आगे यहाँ पे देखिए, हर टूल नहीं मतलब किसी किसी के आगे एक वाइट सा एक पॉइंटर बना हुआ है। देखिए यहाँ भी है, यहाँ भी है, यहाँ भी है। तो किसी किसी में पॉइंटर बना, उसका क्या मतलब होता है? उसका मतलब ये होता है कि इस टूल के अंदर और भी टूल हैं। अगर इस पर थोड़ा सा क्लिक करके रखते हैं तो देखिए इसके अंदर दो टूल है, एक ग्रुप सिलेक्शन, एक Direct Selection. तो मैं आज इस दोनों टूल के बारे में बताने वाला हूँ। इसी टाइप से अगर इस पर क्लिक करते हैं तो इसके अंदर भी टूल्स हैं। तो इसका मतलब ये जो पॉइंटर होता है, इसका मतलब होता है कि इसके अंदर और भी टूल हैं। तो अगर इस पर थोड़ा देर क्लिक करके रखते हैं तो इसके अंदर से आपको दिखाई पड़ जाएगा हर टूल के बारे में। तो ये पॉइंटर का मतलब ये होता है। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे दो टूल्स हैं, एक Direct Selection और Group Selection. तो मैं अभी Direct Selection Tool के बारे में बता रहा हूँ। तो इसकी मदद से आप हर कॉर्नर पे मान लीजिए इस पे सिलेक्शन किया और इसको आप कॉर्नर को राउंड कर सकते हैं।
तो आप इसको हर किसी कॉर्नर को अलग तरीके से मॉडिफाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं जितना आप चाहते हैं किस कॉर्नर को उतना आप मॉडिफाई कर सकते हैं। तो इस टाइप से Direct Selection Tool की मदद से आप हर पर्टिकुलर एंगल को सेलेक्ट करके उसको कर सकते हैं। अब मैं दूसरा चीज़ दिखाता हूँ। मान लीजिए एक और रेक्टेंगल लेते हैं, पहले रेक्टेंगल से आपको दिखाता हूँ। रेक्टेंगल लेते हैं, आप इसमें चाहते हैं मॉडिफाई करना। अभी तो मैं आपको कॉर्नर को मॉडिफाई किया, लेकिन मैं क्या करता हूँ, आप इसको पकड़ के आप चाहते हैं वन बाय वन मॉडिफाई करना। इस कॉर्नर को आप जो है इस टाइप लेने जाना चाहते हैं। देखिए हर कॉर्नर को पकड़ के आप मॉडिफाई कर सकते हैं अपने तरीके से। देखिए तो अभी क्या करता हूँ मैं, ये जो पॉइंटर है ये बड़ा बड़ा आ रहा है, जिसको सिलेक्शन करने में आपको प्रॉब्लम होता है, इसीलिए आप इस सिलेक्शन को जो है छोटा कर दीजिए। तो मैं यहाँ से कंट्रोल के प्रेस करता हूँ और यहाँ से सिलेक्शन में जाता हूँ, इसको मैं छोटा कर देता हूँ। ठीक है, इतना रखते हैं। तो आप यहाँ से देखिए हर कॉर्नर को आप इसको मॉडिफाई कर सकते हैं। ठीक है, अगर मान लीजिए मैं यहाँ पे इसके बदले में यहाँ से ले लेता हूँ एक सर्कल, मैं यहाँ से सर्कल ले लिया। अब सर्कल के अंदर क्या होता है, अगर आप इसको मॉडिफाई करना चाहते हैं तो आप Direct Selection Tool को सेलेक्ट करें। और दोस्तों इसका जो शॉर्टकट कमांड होता है वो ए होता है। अगर ए प्रेस करते हैं तो ये Direct Selection Tool सेलेक्ट हो जाता है। उसके बाद एक इसका जो ये पॉइंटर होता है, इस पॉइंटर को बोलते हैं एंकर पॉइंट। इस एंकर पॉइंट पे सेलेक्ट करते हैं तो देखिए यहाँ पे मॉडिफाई करने के लिए आ गया है। किसी पॉइंटर को सेलेक्ट करते हैं तो उसके जो पार्ट होते हैं उसको मॉडिफाई करने के लिए यहाँ पे आ गया है। देखिए एक यहाँ पे दो लाइन, इसको आप क्लिक करके इसको आप मॉडिफाई कर सकते हैं हर एंगल पे। आप मगर इधर करना चाहते हैं, देखिए इधर करना चाहते हैं, इधर करना चाहते हैं, इसको इधर करना चाहते हैं, हर टाइप से जो है इसको आप मॉडिफाई कर सकते हैं कुछ इस टाइप से। ठीक है, जितना भी करना चाहते हैं उसको आप मॉडिफाई कर सकते हैं। तो मैं अभी इसमें एक और चीज़ आपको बता रहा हूँ। अगर मान लीजिए ये हम क्या करते हैं, अगर मान लीजिए इसको इधर करते हैं तो ये ऑटोमेटिक इस तरफ आ रहा है, लेकिन मैं चाहता हूँ एक तरफ ही हो, मतलब अगर इसको क्लिक करते हैं तो ये हमारा यह सेम प्लेस पे रहे। तो इसके लिए जो क्या होता है, शॉर्टकट कमांड होता है। अगर अल्ट प्रेस करते हैं, अगर इस पर क्लिक किए और अल्ट प्रेस करते हैं तो फिर आप सिंगल सिंगल तरफ से इसको आप घुमा सकते हैं। देखिए एक बार आप अल्ट प्रेस कर दिया, फिर ये ऑटोमेटिक जो है सिर्फ एक डायरेक्शन में ये मॉडिफाई हो जाएगा।
इसी टाइप से अगर इस पॉइंटर को करना चाहते हो तो अल्ट प्रेस करिए और इसको आप मॉडिफाई कर सकते हैं कुछ इस टाइप से, ठीक है। अब ये तो था हम Direct Selection Tool की मदद से। अभी Direct Selection Tool में तो एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, जो Direct Selection Tool होता है वो उससे आप किसी भी इमेज को मॉडिफाई कर सकते हैं, या पहले से बना हो उसको भी मॉडिफाई कर सकते हैं, या यहाँ पे जो बना रहे हैं उसको भी मॉडिफाई कर सकते हैं। जब हम इसको पेन टूल पे आएंगे तो हम इसको और भी डीप से देखेंगे कि कैसे इसका और यूज कर सकते हैं। तो अभी मैं इसका प्रॉपर्टी आपको दिखाता हूँ, जो Direct Selection Tool का जो प्रॉपर्टी होता है। तो मैं क्या करता हूँ, अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसके प्रॉपर्टी के बारे में कि प्रॉपर्टी में क्या-क्या होता है और क्या-क्या हम कर सकते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, यहाँ से एक रेक्टेंगल लेता हूँ। मैं यहाँ से एक रेक्टेंगल लिया, मैं इसके प्रॉपर्टी को देखते हैं कि क्या-क्या होता है इसमें। मैं ए प्रेस करता हूँ या यहाँ से भी सेलेक्ट कर सकते हैं, Direct Selection Tool सेलेक्ट हो गया। अब मैं अगर इस कॉर्नर पे क्लिक करता हूँ, जो ही हम इस कॉर्नर पे क्लिक करते हैं, अभी देखिए यहाँ पे प्रॉपर्टी बार में कुछ इस टाइप से आ रहा है। अगर हम इस पे क्लिक करते हैं तो ये प्रॉपर्टी बार देखिए यहाँ पे चेंज हो गया इस Direct Selection Tool के अकॉर्डिंग। तो इसको समझने के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे थोड़ा सा यहाँ पे सर्कल लेते हैं, फिर मैं थोड़ा सा समझाता हूँ सही से। यहाँ पे सर्कल लिए और मैं क्या करता हूँ, Direct Selection Tool को सेलेक्ट किया और इसको पॉइंटर को सेलेक्ट करते हैं, एंकर पॉइंट को। जब एंकर पॉइंट को सेलेक्ट किए तो यहाँ पे देखिए प्रॉपर्टी इसका जो है चेंज हो गया। तो यहाँ पे जो पहला जो कर्व यहाँ पे दिया ऑप्शन, इस पे अगर क्लिक करते हैं तो ये ऑटोमेटिक जो है ये शेप सीधा कर देगा, बिल्कुल सीधा शेप, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं सीधा कर देगा। अगर मान लीजिए इस पर क्लिक करते हैं तो ये बिल्कुल यहाँ पे देखिए सीधा कर देगा। यहाँ पे इमेज की अपने आप ऑटोमेटिक जो है आप देखिए ये कुछ इस टाइप से बिल्कुल सीधा लाइन, स्ट्रेट लाइन बन गया। लेकिन अगर आप इसके बगल में जो ये है, ये कर्व है, ये क्या करेगा, राउंड करेगा। ये सीधा करता है, ये राउंड करता है। इस पर क्लिक करें, देखिए ये जो है कुछ इस टाइप से राउंड कर दिया और इसको आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं अपने तरीके से। और इसी टाइप से इस पर क्लिक करके आप इसको देखिए राउंड कर देता है। और इसी टाइप से इस पर क्लिक करते हैं, इसको भी राउंड कर देगा, इसको ये राउंड कर देगा। ठीक है, एग्जैक्ट सर्कल तो नहीं बनाएगा, लेकिन ये जो है मॉडिफाई करके राउंडेड शेप में कन्वर्ट कर देता है। तो इस टाइप से इसको सेट कर सकते हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पे है ये हाइड हैंडल है, इसको अब क्लिक करते हैं तो ये हाइड हैंडल हो जाएगा।
ये जो हैंडल होता है इसको हाइड करने के लिए या शो करने के लिए इस टूल का आप हेल्प कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ जो है शो हैंडल है, यहाँ से शो हैंडल हो जाएगा, यहाँ से हाइड हैंडल होता है, ये जो हैंडल होता है। उसके बाद जो ये जो एंकर है यहाँ पे पॉइंटर, ये क्या करेगा, इस एंकर पॉइंट को डिलीट करता है। अगर मान लीजिए इस पर क्लिक करते हैं, ये देखिए यहाँ से एंकर पॉइंट ये डिलीट हो गया। इसी टाइप से अगर इस पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए ये यहाँ से डिलीट हो जाता है। उसके बाद जो ये पॉइंटर टूल है ये क्या करेगा, इस पॉइंटर टूल से कट कर देता है। मान लीजिए इस पर हम सेलेक्ट करते हैं और इस पर क्लिक करते हैं तो अभी क्या हुआ, यहाँ से जॉइंट ये हट गया। ये देखिए ये जॉइंट जो है यहाँ से हट गया है। तो मैं इस पे दिखाता हूँ। उसके बाद यहाँ पे देखिए एक यहाँ पे art बोर्ड शो कर रहा है, मतलब अलाइन art बोर्ड। मतलब क्या होता है, ऐसे तो ये अलाइनमेंट के लिए काम करता है, मैं अलाइनमेंट पे आगे के वीडियो में बताऊंगा, लेकिन फिलहाल मैं यहाँ पे थोड़ा सा दिखाता हूँ। ये क्या करता है, यहाँ पे सेलेक्ट art बोर्ड सेलेक्ट है, मतलब जो इस यहाँ पे किसी भी पेज को क्या बोलते हैं दोस्तों, art बोर्ड बोलते हैं। जो ये पेज है इस पेज को art बोर्ड बोलते हैं। तो यहाँ पे बोल रहा है कि ये जो अलाइन है art बोर्ड के अकॉर्डिंग होगा। मतलब अगर इस पे हम क्लिक करते हैं, सेलेक्ट किए और यहाँ से अलाइनमेंट करते हैं तो ये लेफ्ट हो जाएगा। देखिए art बोर्ड के लेफ्ट राइट साइड में इसको अलाइन कर दिया। इसी टाइप से सेंटर करते हैं तो ये सेंटर में कर देता है, और अगर आप लेफ्ट की तरफ करेंगे तो ये लेफ्ट से अलाइन कर देता है। टॉप से करते हैं तो ये टॉप, ये सेंटर, ये बॉटम। तो ये जो है art बोर्ड के जो है उससे अलाइन कर देता है इससे। तो ये था दोस्तों Direct Selection Tool का काम। उसके बाद हम देखते हैं group selection tool. Group selection tool का काम होता है दोस्तों कि किसी भी जब आप ग्रुप करके रखते हैं ऑब्जेक्ट को, उस ऑब्जेक्ट को अगर सेलेक्ट करना है तो वहाँ पे आप Group Selection Tool का यूज कर सकते हैं। जैसे मैं आपको एग्जांपल के दिखाता हूँ। अभी हमारे पास क्या है, ये सेलेक्ट एक ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है। इसी टाइप से हम रेक्टेंगल ले लेते हैं, ये ऑब्जेक्ट है। तो मैंने मेरे पास जो है इतने सारे ऑब्जेक्ट हैं। तो अभी क्या करता हूँ, इसको मैं ग्रुप कर देता हूँ। सारे को सेलेक्ट किए यहाँ से ड्रैग करके और कंट्रोल जी प्रेस करते हैं। कंट्रोल जी से ये क्या होगा, ये ग्रुप हो गया। ये जो है पूरा एलिमेंट ये ग्रुप हो गया। अगर आप किसी को सेलेक्ट करेंगे तो ये एक हर ग्रुप जो है चलना शुरू हो जाता है एक ग्रुप में। अभी क्या करते हैं, एक Direct Selection Tool लेते हैं। तो दोस्तों एक चीज़ का और ध्यान रखिए, अगर ग्रुप में भी हो तो भी Direct Selection Tool से आप किसी भी पर्टिकुलर पार्ट को आप सेलेक्ट कर सकते हैं और उसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं इसको मॉडिफाई करना तो आप मॉडिफाई भी कर सकते हैं। ग्रुप में भी, ये ग्रुप में भी मॉडिफाई कर सकते हैं।
लेकिन अगर SelectionTool का यूज करते हैं तो SelectionTool की मदद से आप हर एक पार्ट पे नहीं जा सकते, वो पूरा का पूरा ग्रुप जाता है। तो इसके अंदर जो Group Selection Tool है, Group Selection Tool की मदद से आप हर पार्ट को सेलेक्ट करके आप इसको मूव कर सकते हैं, सिर्फ मूव कर सकते हैं, इसमें मॉडिफाई नहीं कर सकते, आप मूव कर सकते हैं। मॉडिफाई करने के लिए आपको Direct Selection Tool की मदद लेना पड़ेगा। लेकिन अगर Group Selection Tool में आप इसको मॉडिफाई कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं। लेकिन अगर इस पर डबल क्लिक करते हैं तो ये पूरा ग्रुप जो है सेलेक्ट हो जाता है, इसलिए इसको Group Selection Tool बोला जाता है। अगर मान लीजिए इस पर डबल क्लिक करते हैं तो ये पूरा ग्रुप में जितना भी एलिमेंट है वो एलिमेंट सेलेक्ट हो जाता है। तो इसका यूज कैसे करते हैं, अगर मान लीजिए आपके पास बहुत सारा एलिमेंट है, एक एक ग्रुप बना हुआ, मान लीजिए मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पे मैं अनग्रुप कर देता हूँ और मैं क्या करता हूँ, बहुत सारा एलिमेंट यहाँ पे बना देता हूँ। मैंने बहुत सारा जो है कुछ इस टाइप से बना दिया। अभी क्या है, इसमें कुछ एलिमेंट को मैं ग्रुप कर देता हूँ। मान लीजिए मैं ये सेलेक्ट करता हूँ, शिफ्ट प्रेस करके ये जो है रेंडमली मैं किसी को भी सेलेक्ट कर रहा हूँ, सेलेक्ट करके ग्रुप कर दिया। ग्रुप करने के बाद छोड़ दिया। अभी मुझे पता नहीं है कि कौन सा ग्रुप है कौन सा नहीं ग्रुप है। अगर मैं इसको इधर करता हूँ, देखिए ये पूरा का पूरा इधर आ गया, इसमें से इसको हटाना चाहता हूँ। लेकिन अगर आप Group Selection Tool को लेते हैं तो ये क्या करेगा, अगर इस पे आते हैं डबल क्लिक करते हैं तो मतलब ये ग्रुप नहीं है। डबल क्लिक करते तो पूरा ग्रुप सेलेक्ट करता, अभी सिर्फ एक ही को सेलेक्ट कर रहा, तो मतलब ये ग्रुप नहीं है। अगर इस पे क्लिक करते हैं, डबल क्लिक करते हैं, देखिए इसमें जितने ग्रुप वाला है सिर्फ उसको सेलेक्ट किया और उसको आप बाहर निकाल सकते हैं। देखिए सिर्फ इस ग्रुप को आप बाहर निकाल सकते हैं। तो इस टाइप का जो वर्क होता है, जब आप काम करेंगे तो आपको ज़्यादा आइडिया आएगा कि कैसे हम इसको Group Selection Tool का यूज कर सकते हैं, कहाँ पे SelectionTool का यूज कर सकते हैं, कहाँ पे Direct Selection Tool का यूज कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों Group Selection Tool और सेलेक्ट Direct Selection Tool का यूज कैसे करते हैं। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेकर आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए थैंक यू।